Audio Jungle.
नमस्कार, INBCN NEWS की खास मुलाकात में मैं क्षितिजा आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हमारे साथ है फेमस एक्टर समीर खान और आज हम उनसे जानेंगे कि वो इस क्षेत्र में कैसे आए हैं, उन्होंने अभी तक कौन से कौन से सीरियल या वेब सीरीज़ में काम किया है और सभी जानकारी हम उनसे लेंगे। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है INBCN NEWS में। आ, सबसे पहला समीर, मेरा ये सवाल है, आप दिखते तो बहुत ही हैंडसम हो नो डाउट, और पिंक सिटी से भी हो आप, जितनी मुझे जानकारी आपके बारे में है। मुझे बताइए कि जयपुर से मुंबई तक का सफ़र मतलब कैसा था, आप इस क्षेत्र में कैसे आए, आ, कहाँ से शुरुआत हुई, क्या रुचि रही है आपको अभिनय के क्षेत्र में, क्या बताओगे?
सबसे पहले तो I want thank INBCN NEWS for inviting me here. And उसके अलावा अगर मैं अपनी जर्नी की स्टार्ट करूँ <clears throat> तो आज से पाँच साल पहले मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट करी थी। कॉलेज में I used to do acting in my school events. फिर रुख किया मुंबई की तरफ, तो मुंबई आके जो मेरे गुरु हैं मिस्टर अनुपम खेर, उनके अंडर मैंने ट्रेनिंग ली। उसके बाद से फिर जो ये मैदान है इसमें उतर गए।
बिल्कुल।
तो जो पहला शो मैंने किया था टीवी इंडस्ट्री में वो बालिका वधू था, उसमें आई वॉज प्लेइंग उत्कर्ष। हाँ जी, उसके बाद फिर अगर मेरे लास्ट शो की बात करें जो आप लोग शायद अभी देख रहे होंगे स्टार प्लस पे, कभी कभी इत्तेफाक से वॉज माय लास्ट सीरियल, जिसमें जो मेरा कैरेक्टर था बहुत ही फर्स्ट टाइम मैंने ऐसा कैरेक्टर प्ले किया है जो जो हीरो भी था और एक साथ विलन भी था।
मतलब एक साथ दो कैरेक्टर प्ले करने का अलग ही मज़ा होगा, इसमें भी बहुत सारे किस्से आपके होंगे।
राइट,
उससे पहले मैं ये पूछना चाहूँगी कि आप जब अ, स्कूल या कॉलेज लाइफ में थे तो कभी ड्रामा में, मतलब जिस इसमें आप काम कर रहे हो तो कभी ड्रामा या इससे जुड़े कुछ मॉडलिंग से जैसे जुड़े शोज ये पहले भी किए आपने?
बिल्कुल, जब मैं आ, मैंने जब मैं एट्थ में स्टैंडर्ड में था तब से ही मैंने मॉडलिंग शुरू कर दी थी। उस वक्त मैं रहा करता था मेरे बर्थ प्लेस उदयपुर में। तो मुझे याद है कि मैं उस ज़माने में उदयपुर से जयपुर जाया करता था मॉडलिंग करने के लिए। और मुंबई की जो मेरी शुरुआत रही वो एक्चुअली स्टार्ट वहीं से हुई है। एक फोटोग्राफर थे, उनको मेरा काम, God has been kind to me, उनको मेरा काम पसंद आया और उन्होंने मुझे कहा कि Sameer, you should come to Mumbai, मेरा एक प्रोजेक्ट है। तो उस बहाने से मैं बॉम्बे आया और फिर बॉम्बे आना ऐसा हुआ कि आज इतने साल हो गए बस लगे हुए हैं।
बिल्कुल, शुरुआत तो आपकी बहुत ही अच्छी हुई, अनएक्सपेक्टेड मतलब अ, था जो आपको, मुझे ऐसा लग रहा है कि सडनली कहीं से आपको एक अ, जो है अपॉर्चुनिटी मिल गई और उसने आपको ग्रैब कर लिया और आप जो है आज मतलब इस मुकाम पे हो। क्या बताना चाहोगे कि आ, जिस तरह से आपने लाइफ में आपके मूव ऑन हुए हो, जिस तरह से आप काम वेब सीरीज़ है, टीवी में सीरियल में काम कर रहे हो और अभी बहुत से अपकमिंग प्रोजेक्ट भी है, हम इसके बारे में आपसे पूछने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मुझे बताइए कि जो ये सफ़र था वो कैसा रहा था, कितने अप एंड डाउन इसमें आए थे, कितनी आ, अच्छी आ, मतलब बोलते ना कि हम कोई भी सफ़र शुरू करते तो उसकी अच्छी और बुरी दोनों आदतें मतलब यादें रहती, तो क्या बताना चाहोगे?
<clears throat> जो हमारा एक्टिंग जो फ़ील्ड है इसके बारे में बहुत सारे थॉट्स मार्केट में हैं कि बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है और you know एड़ियाँ घिस जाती हैं। तो मैं सभी से यही कहना चाहूँगा जो एक्टर बनना चाहते हैं कि जितना बड़ा अचीवमेंट होगा उतनी ही बड़ी स्ट्रगल रहेगी। आप जितना बड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं आपका अचीवमेंट भी उतना ही बड़ा होने वाला है। आप बिलीव करेंगी, आज अगर आपके एक पियोन की जॉब के लिए आप अप्लाई करते हैं तो क्या वो ईजी है? नहीं ईजी है। सीट्स होती हैं कुल फिफ्टी सेवेंटी और कैंडिडेट्स होते हैं हज़ारों में। तो जहाँ पियोन बनना ईजी नहीं है वहाँ आप स्टार एक्टर आप कैसे इमेजिन कर सकते हैं कि वो ईजी रहेगा। बट ज़रूरी है कि आपको you need to be confident, आपको अपने आप को बेहतर बनाना होगा। आपको देखना होगा कि जो लोग जो एक्टर जो लोग टीवी पे काम कर रहे हैं, जो मुकाम पर पहुँचे हुए हैं, वो वो क्यों पहुँचे हुए हैं, किस तरीके से वो काम कर रहे हैं, उनमें से क्या चीज़ें है जो आप में नहीं है, right. Acting is acting is not about just doing acting. एक जो एक्टर होता है उसमें he he is a perfect personality. और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। एक्टिंग का लुक से कोई कनेक्शन नहीं है। ये बात मैं सबसे पहले जो भी आपके व्यूअर्स उनको बताना चाहूँगा, एक्टिंग का लुक से कोई कनेक्शन नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप अगर आप गुड लुकिंग हैं तो ही आप एक्टर बनेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप टीवी पे जितने भी चेहरे देखते हैं क्या सब गुड लुकिंग होते हैं? नहीं। गुड लुकिंग सिर्फ हीरो कुछ कैरेक्टर होते हैं, राइट। तो मेरा मानना है कि हर इंसान में एक चीज़ ऐसी होती है जो सिर्फ उसी में होती है, तो आप वो चीज़ पहचानो और उस पर काम करो, उसको लेके आगे बढ़ो आप।
ये बात तो बहुत ही सही बोली है। आ, मुझे ये बताइए कि जिस तरह से आपने पहला सीरियल या पहला जो भी शो किया है उसके बारे में क्या बताना चाहोगे आप?
जो पहला शो था मेरा वो बालिका वधू था और बहुत ही सरप्राइजिंगली मुझे वो शो मिला था। बिकॉज़ मैं ये कहना चाहूँगा कि ऊपर वाला का मेरे सर पे हाथ रहा है कि मैं मुझे जहाँ भी मैं जाया करता था मुझे रिस्पॉन्स मिला करता था। बिकॉज़ बॉम्बे आने से पहले मैं मैं सिर्फ अपने गुड लुक के बेस पे बॉम्बे नहीं आया था। और you know I was a big fan of Akshay Kumar. तो मैंने ये देखा कि जो एक एक फिल्म का हीरो होता है उसे क्या क्या चीज़ें आनी चाहिए। एक्टिंग, ऑफ कोर्स एक्टिंग आती है, एक्टिंग के साथ डांस आना चाहिए, तो मैंने डांस सीखा। अच्छा, जो हीरो होता है वो फाइटिंग भी करता है, तो मैंने मार्शल आर्ट भी सीखी। उसके अलावा मैं अक्षय कुमार को देखता था कि अक्षय कुमार काफ़ी स्टंट्स वगैरह करते थे, you know हाथ पे चलना वगैरह, बाइक वाइक चलाना, तो मैंने वो चीज़ें भी सीखी। मैंने you know स्विमिंग करना पड़ती है, हॉर्स राइडिंग करना पड़ती है।
तो मैं ये सारी चीज़ें सीख कर ही बॉम्बे आया था, क्योंकि हीरो को कभी भी कुछ भी करना पड़ सकता है, राइट। और इस इस फील्ड में कंपटीशन इतना है कि आप किसी चीज़ के लिए ना नहीं कह सकते। You have to be ready for everything, right. तो सारी चीज़ें कहते हैं, जब आप आप एक युद्ध के मैदान में उतरते हो तो आपके पास हथियार सारे होना चाहिए, तभी आप वो मैदान, वो जंग फतेह कर पाओगे। तो ये सारी आपके जो हॉबीज़ होती हैं, गट्स होते हैं, ये आपके हथियार हैं, उनको लेकर आप मैदान में चलोगे तो आपको जीत ज़रूर मिलेगी।
इसके बाद आपने कभी कभी इत्तेफाक से सीरियल में भी आपने काम किया है और अपकमिंग प्रोजेक्ट भी आपकी शुरू है। उससे पहले मैं ये सुनना चाहूँगी कि फ़िलहाल आप जो काम कर रहे हो वो कौन से इसमें मतलब प्रोजेक्ट पे काम शुरू है, क्या बताओ?
uh, अभी currently I am shooting for a web series. It's web series Zee five की वेब सीरीज़ है और इसमें I am gonna playing inspector character. मेरी बहुत टाइम से मेरी ख्वाहिश थी एक पुलिस इंस्पेक्टर फ्री प्ले करने की, तो इस सीरीज़ में मैं इंस्पेक्टर प्ले कर रहा हूँ। उसके अलावा उसके अलावा करंटली मैं भी एक म्यूज़िक एल्बम कर रहा हूँ हमारे कारा प्रोडक्शन का। कारा प्रोडक्शन का ये सॉन्ग है और सॉन्ग का नाम है इश्क बंजारा और बहुत ही ब्यूटीफुल सॉन्ग है, बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग है। तो फिलहाल हम उस पर तैयारी कर रहे हैं, जैसे ही हमारी शूटिंग कंप्लीट होती है हम उसके बारे में आपको अपडेट करेंगे।
बिल्कुल। आ, मुझे ये बताइए कि टीवी शो से वेब सीरीज़ तक का सफ़र फिर से कैसा रहा, किस तरह से आप वेब सीरीज़ में भी मतलब आए हो, क्या बताओ?
एक्चुअली uh, अभी जो ज़माना है वो मोबाइल पे आ गया सब कुछ। वो शायद वो ऑडियंस बहुत कम हो गई है जो मूवी, सीरियल, टीवी पे बैठ के देखा करती थी। आजकल सब काउच पे बैठकर और फ़ोन में देखना पसंद करते हैं। और रही सही जो कसर थी वो हमारे लॉकडाउन ने पूरी कर दी, राइट। तो पब्लिक एडिक्टेड हो गई है चीज़ें फ़ोन में देखने की और इसी के चलते जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म है इसको बहुत सपोर्ट मिला है, राइट। काफ़ी व्यूअर्स बढ़े हैं, अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ी हैं। तो आई बिलीव कि अभी जो अभी जो वेब सीरीज़ है वो ट्रेंड में चल रही है, तो इसीलिए मेरा खुद का भी रुझान थोड़ा, अब सीरियल काफ़ी टाइम से मैं सीरियल कर रहा हूँ, तो अभी थोड़ा मैं रुझान पर्सनली मैं रुझान थोड़ा सीरीज़ की तरफ बढ़ रहा है थोड़ा सा।
यंगस्टर क्योंकि ओटीटी प्लेटफॉर्म हमें दिखाई देते हैं आ, ये जो आपका अपकमिंग प्रोजेक्ट है कारा फाउंडेशन के साथ जो है आपका सॉन्ग में आ रहे हो, एल्बम सॉन्ग है, तो इसके बारे में थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए किस तरह का।
करेक्ट करेक्ट जी। ये एक जो, जो जैसा इसका टाइटल है इश्क बंजारा। बंजारा जो होता है, बंजारों का कोई ठिकाना नहीं होता है, राइट। तो बंजारे अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाते, इसलिए वो बंजारा कहलाते हैं। तो इस गाने में जो हम लव स्टोरी बता रहे हैं वो वो लव स्टोरी एक अधूरी लव स्टोरी, वो अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाती। ये स्टोरी अधूरी रहकर भी ये कैसे पूरी है वो हम दिखाएंगे इस सॉन्ग में।
ये सॉन्ग जो है हमारे दर्शकों को कब तक देखने मिलेगा, क्या बताओगे? इसका मतलब इस पे इस प्रोजेक्ट पे काम शुरू है या काम शुरू होने वाला है?
बिल्कुल काम शुरू है। हमने जो आ, हमारे गाने के सिंगर हैं मिस्टर जावेद अली, काफ़ी काफ़ी नॉन पर्सनालिटी लेजेंडरी सिंगर हैं। अभी हमने उनके साथ में रिकॉर्डिंग कंप्लीट करी है। माशाल्लाह बहुत ही ही वैसी ही मार्वलस सिंगर, बहुत खूबसूरत उनकी आवाज़ है। तो उन्होंने उनकी आवाज़ में हमारा गाना गाया, जिससे हमारा गाना और भी ज़्यादा बेहतर हो गया है। और फ़िलहाल हम शूटिंग बहुत जल्दी हम शूटिंग पे जाने वाले हैं और विद इन एक महीने के अंदर आपको हम प्रोमो या ट्रेलर होगा वो आपको हम दिखा देंगे।
आ, तो हमारे दर्शकों को और हमें बिल्कुल आ, मतलब इंतज़ार रहेगा आपकी इस आ, जो आने वाले सॉन्ग का। लेकिन आ, और एक बात पूछना चाहेंगे, जब जिस तरह से आप टीवी शो फिर वेब सीरीज़ अब एल्बम सॉन्ग, तो क्या बताओगे कितना डिफरेंट लगता है ये सब करने में?
एज एन एक्टर जो मैंने फील किया है वो डिफरेंस ये है कि सीरीज़ में एज एन एक्टर आपको फ्रीडम मिलता है, राइट? सीरियल में कहीं ना कहीं आप बंधे हुए होते हो, लेकिन सीरीज़ में आपको एज एन एक्टर आपको फ्रीडम मिलता है, आप अपने अकॉर्डिंग आप खेल सकते हो। और ऑब्वियसली बात है कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप जो टीवी सीरियल में नहीं प्रेजेंट की जाती हैं, बट उन चीज़ों को आपको मौका मिल जाता है प्रेजेंट करने का ओटीटी पे, राइट? तो हर तरह की फ्रीडम एक तरह से मिल गई है एक्टर्स को भी और मेकर्स को भी ओटीटी के ज़रिए।
तो ज़्यादा पसंद है वेब सीरीज़ या उसमें काम करना?
यार <laughs> पसंद ना पसंद प्लेटफॉर्म नहीं कहूँगा, एक्टर की पसंद होती है कैरेक्टर।
ऐसा कहा जा सकता है।
अगर आप मुझसे मुझसे पूछेंगे कि आपको ये कैरेक्टर पसंद है या वो पसंद है तो मैं बता पाऊँगा। जहाँ तक रहा सवाल टेलीविज़न का और ओटीटी का, तो आई पर्सनली जैसा कि मैंने कहा है कि फ्रीडम ज़्यादा ओटीटी में होती है।
आ, जैसे कि आपने अभी बोला कि कैरेक्टर ज़्यादा मायने रखता है, तो मुझे ये बताइए कि ऐसा कुछ कैरेक्टर करने की इच्छा है, जैसे हमारा एक गोल रहता है, एम रहता है कि हाँ मुझे ये बनना है और मुझे इसके जैसा करना है, या ये कैरेक्टर को मुझे मेरे इसमें निभाना है, ऐसा कुछ है?
जी हाँ, मेरा एक ड्रीम हुआ करता था। मुझे एक्चुअली जब मैं नया नया बॉम्बे में आया था तो मुझे यही सुनने मिलता था कि Sameer you have you have got a cute face, तो आप you you are not made for villain, आपको हीरो चॉकलेटी बॉय। तो एक टाइम के बाद मैं थोड़ा सा मेरी मैं बोर सा हो गया था। मेरी ख्वाहिश थी कि यार मैं भी विलन प्ले करूँगा, right? We have so many example, Shahrukh Khan साहब, डर, विलन, you know कितना अच्छे से उन्होंने प्ले किया था। अजनबी में अक्षय कुमार सर जो हैं कितना बेहतरीन प्ले किया था। तो ये जो बाउंड्रीज है मैं यही तोड़ना चाह रहा था कि विलन प्ले करने के लिए आपको you know वैसा दिखना ज़रूरी नहीं है, राइट? तो ये मुझे अपॉर्चुनिटी मिली मेरे प्रीवियस शो में स्टार प्लस पे जो आता था कभी कभी इत्तेफाक से, उस प्रोजेक्ट में मुझे मौका मिला विलन प्ले करने का। और काफ़ी स्टार्टिंग में मतलब it was a grey character, starting के छः महीने में पॉजिटिव रहा एकदम राम की तरह, फिर जो अगले सिक्स मंथ थे वो मुझे बिल्कुल रावण बना दिया गया। पर मैंने पर्सनली रावण वाला फेज़ मैंने ज़्यादा एंजॉय किया।
एग्जैक्टली, क्योंकि आपकी ख्वाहिश थी कि ऐसा मतलब रोल जो है वो निभाना है।
जी जी बिल्कुल।
बिल्कुल। आ, मैं ये पूछना चाहूँगी जो अभी यंगस्टर है वो ये, मतलब आ, एक रात में उन्हें लगता है कि हम आ, जो है सुपरस्टार बन जाए या हम फेमस हो जाए, तो जो यंगस्टर है इस क्षेत्र में आने को मतलब उनको लगता है हम आए, हम भी हमारा नाम रोशन करें या हम भी एक फेमस एक्टर बने, तो उन्हें क्या बताना चाहोगे इस इंडस्ट्री के बारे में?
जितने भी यंगस्टर हैं जो आना चाहते हैं इस फील्ड में, सबसे पहले मैं उन्हें यही कहना चाहूँगा कि आपको कॉपी किसी को नहीं करना है। You don't have to copy anyone. जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि हर इंसान में एक बात ऐसी होती है जो सिर्फ उसी में होती है। मुझ में एक बात है जो सिर्फ मुझमें ही है, मैडम में कुछ ऐसी बात है जो मैडम में ही है। तो अपने अंदर की वो एक बात को आप पहचानो कि वो बात क्या है, राइट, और उसको साथ लेके चलोगे तो आप अपनी एक पहचान बना पाओगे बाकियों से हटके। पब्लिक को दूसरा शाहरुख खान नहीं चाहिए, दूसरा अक्षय कुमार नहीं चाहिए। पब्लिक को जो आप हैं, कुछ नई चीज़ पब्लिक को हमेशा देखना पसंद होती है। तो अपनी बस अपनी काबिलियत पे काम करें। और जैसे कि हमारे आमिर खान सर ने थ्री इडियट मूवी में कहा है कि chase excellence, success will follow you, right. तो अपने आप को बेहतरीन बनाएंगे तो सफलता अपने आप आपके पीछे चल के आपके पास आएगी, झक मार के, जैसा कि आमिर खान ने कहा है।
आ, समीर, मुझे ये पूछना है कि हर क्षेत्र में कोई भी आता है तो एक इंस्पिरेशन के साथ आता है, तो आपके लिए कौन ऐसा प्रेरणा स्रोत है?
uh, मेरी इंस्पिरेशन बॉलीवुड इंडस्ट्री में कुछ ही ऐसे एक्टर्स हैं जो जो सेल्फ मेड रहे हैं, राइट, जिनका कोई फैमिली बैकग्राउंड नहीं रहा है। जितने मोस्टली हैं किसी की फैमिली में कोई स्टार था, प्रोड्यूसर थे, डायरेक्टर थे। तो मैं इंस्पायर्ड था दो लोगों से जिनका मैं फ़ैन भी हूँ। एक तो है मिस्टर मिस्टर शाहरुख खान और मिस्टर अक्षय कुमार। यही दो हमारे ऐसे स्टार हैं जो बिना किसी सपोर्ट के ख़ुद के बेस पे और ख़ुद के टैलेंट पे आगे बढ़े हैं। तो मैं स्टार्टिंग में इन लोगों से मैं इंस्पायर्ड हुआ करता था और इनको देखकर ही बिलीव होता है कि हाँ, क्या हम अगर किसी प्रोड्यूसर के बेटे नहीं हैं तब भी हम एक्टर बन सकते हैं, मुकाम पर पहुंच सकते हैं। तो या my inspiration is mister Khan and mister Kumar.
Exactly. तो हमारे साथ समीर खान थे और उन्होंने बहुत ही आ, मतलब आ, अच्छे तरीके से उनकी जर्नी जो है हमें बताई है और आ, उनके आने वाले अपकमिंग प्रोजेक्ट के बारे में भी बताया है। जल्द ही उनका सॉन्ग भी रिलीज़ होने वाला है, उसका इंतज़ार हमें है और दर्शकों को भी उसका इंतज़ार रहेगा, क्योंकि आ, ये सॉन्ग जो होते हैं ना ये बहुत पसंद आते हैं लोगों को इस, इस टाइप के, जैसे आपने बताया। तो आशा करते हैं कि आ, सॉन्ग के बाद हम आपसे फिर से मिले और आपकी फिर से ऐसा ही इंटरव्यू हम ले। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको आपके अगले भविष्य के लिए। आ, हमारे साथ थे समीर खान, इन्होंने बहुत ही अच्छी जानकारी हमें दी है, यंगस्टर्स को भी बताया कि किस तरह से इस फील्ड में आना चाहिए, अपने आप पे भरोसा रखिए और किसी की कॉपी मत कीजिए। तो वक्त तो चला है इस कार्यक्रम में यही रुकने का। आप देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।
Audio Jungle.